नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। अभी हम देवगुरु बृहस्पति के बारे में बात करेंगे। बृहस्पति का जो गोचर होने वाला है 2023 में मेष राशि में, तो बृहस्पति 22 अप्रैल से 4 सितंबर तक मेष राशि में गोचर करेंगे और 4 सितंबर को वो वक्री हो जाएंगे। तो इसका परिणाम धनु लगन वालों के लिए कैसा रहेगा? तो धनु लगन के हिसाब से देखा जाए तो आपकी कुंडली में वो लगन और चौथे घर के स्वामी बनते हैं और उनका गोचर आपके पंचम भाव में होगा। ये पंचम भाव का गोचर अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति की स्थिति काफी अच्छी है, निश्चित रूप से आपके लिए बहुत सारे अच्छे रिजल्ट्स लेकर आएगा। यहाँ पर आपको ये देखना पड़ेगा कि आपकी कुंडली में बृहस्पति की प्लेसमेंट कैसी है, उसके हिसाब से ही आपको ये रिजल्ट मिलेंगे। इसके अलावा अगर आपको बृहस्पति की महादशा या अंतर्दशा चल रही हो तो इसके परिणाम आप लोगों को बहुत ज़्यादा मिल सकते हैं। तो पंचम भाव में जब ये गोचर करेंगे, संतान का उत्तम सुख देंगे आपको, संतान की प्राप्ति होगी, संतान के साथ रिलेशंस काफ़ी अच्छे रहेंगे। इस दौरान आपकी खुद की एजुकेशन से संबंधित आपका कोई काम बन सकता है। जो लोग स्टूडेंट हैं उनके लिए ये समय बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त रहने वाला है। तो जिन स्टूडेंट्स की एजुकेशन पर ब्रेक लगा हुआ होगा उनको काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा बृहस्पति के मेष राशि में आने से। ये बृहस्पति आप लोगों को बहुत कुछ सिखाएगा इस गोचर के दौरान। और 4 सितंबर तक का जो समय है, 4 सितंबर तक का ये गोल्डन पीरियड आप कह सकते हैं अपने लिए। तो ये गोचर में जो लोग शेयर मार्केट वगैरह में पैसे लगाते हैं, जो लॉटरी वगैरह में कहीं पैसे लगाते हैं, उनको भी बहुत बड़ा फायदा होगा। इसके अलावा आपकी ऑलमोस्ट ज़्यादातर डिसीजन सही ही होंगे। तो ये बहुत ही उपयुक्त समय आएगा जब बृहस्पति आपको धन लाभ भी देंगे और आपको संतान का सुख भी देंगे, सभी प्रकार से आपको लकी बनाने वाले हैं। इसके अलावा मुख्य रूप से ये गोचर में आपका जो फोकस रहेगा वो धन कमाने को लेकर रहेगा, संतान पक्ष को लेकर रहेगा और कुछ ना कुछ नया करने, कुछ ना कुछ नया सीखने को लेकर रहेगा। तो पंचम भाव में जब भी बृहस्पति आ रहे हैं, ऐसे में आपको पंचम भाव के कार्यों के प्रति बहुत ज़्यादा अलर्ट हो जाना चाहिए। इसके अलावा आपके जो पूर्व पुण्य के जो लाभ हैं वो भी आपको मिलेंगे, जिस प्रकार के भी आपने कर्म करे हैं। और यहाँ पर बृहस्पति पंचम भाव में आ रहे हैं तो आपका जो सोचने समझने का तरीका है, जो डिसीजन लेने का तरीका है, वो एकदम बदल जाएगा। तो यहाँ बृहस्पति आने से निश्चित रूप से आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा सफलता मिलेगी और जीवन में जो एक ब्रेक सा लगा हुआ था अभी तक, उससे आप आगे बढ़ेंगे। बृहस्पति का पंचम भाव में आना ये दिखाता है कि आप धन संबंधी मामलों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे। आध्यात्मिक कोई प्रैक्टिस करना चाहते हैं उसके लिए भी ये गोचर अच्छा है।
इसी प्रकार से आपके लिए धन संबंधी कार्यों में बहुत ही ज़्यादा बड़ी सफलता मिल सकती है। धन के एक से ज़्यादा स्रोत आपके लिए उत्पन्न हो सकते हैं। तो जो जातक अपना कोई बिजनेस के लिए देख रहे हैं या कोई अन्य धन स्रोत की तरफ आप नज़र डाले हुए तो उसके लिए ट्राई जरूर करें। इसके अलावा संतान पक्ष से भी आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। अगर इस दौरान आपको संतान की प्राप्ति होती है तो संतान आपके लिए लकी बहुत ज़्यादा होगी और आपको हमेशा संतान का सपोर्ट मिलता ही रहेगा। अब बृहस्पति सबसे पहले यहाँ से आपके नवम भाव को देखेंगे तो आपको उचित यात्रा करनी पड़ सकती है किसी काम के लिए। ये यात्रा बहुत लंबी दूरी की भी हो सकती है और ये कोई अपनी ही कंट्री में हो सकती है, तो विदेश यात्रा होने के चांसेस भी बनेंगे। और संतान को लेकर ये गोचर बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जो लोग किसी प्रकार का मेडिटेशन वगैरह करते हैं या इस प्रकार का कोई अन्य कार्य करते हैं, योगा जो लोग करते हैं, मंत्र जप जो लोग करते हैं, उनको विशेष फायदा होगा। बृहस्पति के नवम भाव को देखने से आपके लिए उच्च अध्ययन के दरवाजे खुलेंगे। जिन लोगों को किसी प्रकार की दिक्कत आ रही है उच्च अध्ययन में, उनकी सारी समस्याएं दूर होंगी। बृहस्पति आपको अच्छा गुरु दिलाएंगे, आपको किसी से अच्छी गाइडेंस मिल जाएगी, पिता से भी आपके संबंध काफी अच्छे रहेंगे। ये दौरान आपको बहुत लंबी लंबी यात्राएं करने को मिल सकती हैं। तो आप अगर कोई ऐसी प्लानिंग कर रहे हैं लंबी यात्रा करने की, तो उसमें सफलता आपको जरूर मिलेगी और आपको उसके लिए प्लानिंग अच्छे से करनी ही चाहिए। इसी प्रकार से आपको अपनी संतान या आपकी एजुकेशन के लिए विदेश जाना भी पड़ सकता है। ये समय में भाग्य आपका बहुत ज़्यादा ही साथ देगा। तो अगर आपको भाग्य का साथ चाहिए है, इस दौरान बृहस्पति के कुछ मंत्रों का जप आप जरूर कर लीजिए। और यहाँ पर अगर आप बृहस्पतिवार का व्रत भी रखते हैं इस गोचर में, तो आपको और भी ज़्यादा लाभ मिलेगा। इसी प्रकार से बृहस्पति के कुछ अन्य रेमेडीज भी आप कर सकते हैं, जैसे कि आप अक्सर बृहस्पतिवार को पीले वस्त्रों का प्रयोग कर सकते हैं। आप केले के जो पेड़ हैं उनकी पूजा कर सकते हैं। आप बृहस्पति कवच का पाठ कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे उपाय हैं जो आप ऑलरेडी जानते भी होंगे, उनका आप कहीं ना कहीं लगातार प्रयोग करें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। तो ये समय में संतान पक्ष से लाभ मिलने के साथ साथ आपको धन संबंधी मामलों में बड़ी सफलताएं मिलेंगी और जिन लोगों को धन संबंधी समस्या है उनकी समस्या दूर हो जाएगी। इसी प्रकार से जब बृहस्पति नवम भाव को देख रहे हैं तो आपको धर्म ग्रंथों को पढ़ने की या कोई ऐसे स्पिरिचुअल बुक्स पढ़ने की इच्छा भी बहुत ज़्यादा होगी। ये समय में आप कोई ऐसा काम करना चाहते हैं जिसमें आपको बहुत ज़्यादा हार्डवर्क फील हो रहा है, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा कठिनाई फील हो रही है, उस काम को आप ये समय में अंजाम जरूर दें।
तो बृहस्पति द्वारा लाभ स्थान को देखा जाना आपके लिए और भी शुभ रहेगा। ऐसे में आपके पास पैसा हमेशा आता रहेगा और पैसे आपके पास बचेंगे भी, सारा पैसा खर्च नहीं होगा। तो ये समय में आपका जो नेटवर्क है उसमें भी विस्तार होगा, बहुत नए नए लोग आपके साथ जुड़ सकते हैं, कुछ प्रभावशाली, अत्यंत प्रभावशाली लोग आप लोगों के साथ जुड़ सकते हैं। ये समय में लोग आपकी सलाह ज़्यादा से ज़्यादा लेंगे। अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं, फाइनेंस से रिलेटेड काम करते हैं या कोई अन्य फील्ड में काम करते हैं, तो आपके साथ लोग कंसल्ट करते हुए आपको काफ़ी अच्छा फील करवाएंगे। ऐसे में आपको कंसल्टेशन से काफ़ी फायदे हो सकते हैं। अगर आप किसी भी फील्ड में ऐसी कोई सर्विस दे रहे हैं, इसके अलावा आप कोई चीज़ सेल कर रहे हैं, बाई या सेल कर रहे हैं, तो ऐसा अगर काम कर रहे हैं आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। ये गोचर में आपके पास धन की वृद्धि होती जाएगी, धन के स्रोतों की वृद्धि होती जाएगी और आपको अपने बड़े भाई से भी काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेगा। मुख्य फोकस आपका धन कमाने को लेकर होना चाहिए और इसके साथ साथ आपको अपने खुद के जो डिसीजंस हैं उन पर भी फोकस अवश्य करना चाहिए, क्योंकि अगर आपके डिसीजन सही रहते हैं तो आपके सारे काम बनते चले जाएंगे। तो यहाँ पर बृहस्पति आपको एक बहुत बड़ी रिलीफ देने वाले हैं, आराम देने वाले हैं और आपके मन को काफ़ी ज़्यादा वो तरोताज़ा कर देंगे। इसी प्रकार से आपके मन में किसी के भी प्रति क्रोध नहीं रहेगा, आप में छल कपट की भावनाएं नहीं रहेंगी। काफ़ी अच्छा ये गोचर जाने वाला है। इसके साथ साथ यहाँ पर बृहस्पति आपके, क्योंकि वो लगन को भी देख रहे हैं, लगन को देखने से काफ़ी ज़्यादा विवेकशीलता और जेंटल मैन के रूप में आपको वो प्रदर्शित करेंगे। लोग आपको काफ़ी मान सम्मान देंगे। ये समय में आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल भी होंगे, पूजा पाठ में भी आप उतना ही इंटरेस्ट लेंगे, लेकिन नई चीज़ें सीखने का, ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान प्राप्त करने का जो आपको शौक है वो इस गोचर में सबसे ज़्यादा रहेगा। तो बृहस्पति का ये गोचर काफ़ी मायनों में आपके लिए लकी साबित होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर एक तो पंचम और नवम का कनेक्शन भी बन रहा है, इसके अलावा आपके लाभ स्थान और आपके लगन का कनेक्शन यहाँ बन रहा है। तो ये दिखाता है कि आपके पास पैसा तो आएगा ही आएगा और भी आपको बहुत सारे लाभ इस गोचर में देखने को मिल सकते हैं। इसी प्रकार से जिन जातकों को वैवाहिक जीवन में भी अगर किसी प्रकार की दिक्कत आ रही है तो वो भी आपकी सोलो होगी। यहाँ पर बृहस्पति जब लगन को देख रहे हैं तो आप अपने आप को लेकर भी काफी ज्यादा सीरियस होंगे, क्योंकि आपका बृहस्पति है वो लगन का भी स्वामी है। इसी प्रकार से आपके चतुर्थ हाउस के भी गुरु स्वामी हैं, तो इन दोनों हाउसेज के आपके लगन और चौथे घर से संबंधित जो भी कार्य हैं उनमें आप हमेशा सीरियस रहेंगे इस गोचर के दौरान। तो ये गोचर ज़्यादा से ज़्यादा आपको फ़ायदा देने वाला है, बहुत फ़ायदेमंद आप लोगों के लिए, धनु लगन वालों के लिए ये रहने वाला है। तो कुछ इस प्रकार के रिजल्ट्स मिल सकते हैं आप धनु लगन वालों को इस गोचर में। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।